हेलो दोस्तों, तो देखो आज हम बहुत ही इम्पोर्टेंट बारे में मैं बात करने वाला हूँ। देखिए, अगर हो सकता है कि इसके पहले डाउट वाले वीडियो में मैंने कभी ये बोला हो कि जो ओबीसी सर्टिफिकेट डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में मांगा जा रहा है वो कब का मांगा जा रहा है, <clears throat> जो डीवी की डेट है उससे एक साल पहले का। तो ये मैंने क्यों बोला ऐसा कि एनटीपीसी में क्योंकि ऐसा ही मांगा जा रहा था, ठीक है। लेकिन अभी जो ग्रुप डी वालों का एडमिट कार्ड आया है उस एडमिट कार्ड में क्या लिखा है कि जब आपने फॉर्म अप्लाई किया था उसके एक साल पहले का आपको चाहिए। तो इस पर मैंने फिर रिसर्च किया तो 2019 का नोटिफिकेशन को मैंने अच्छे से पढ़ा। तो मैं आपको पढ़ के दिखाता हूँ कि 2019 का जो नोटिफिकेशन था उसमें क्या लिखा है, एडमिट कार्ड में क्या लिखा है, और इससे हम एक बेहतरीन कंक्लूजन पे पहुंच जाएंगे और क्या सॉल्यूशन हो सकता है जिनके पास डॉक्यूमेंट नहीं है। और मैं आपको अपना एसएससी के डीवी का भी अनुभव बताऊंगा। जब मैंने एसएससी के डीवी में मैं गया था तो वहाँ पर क्या हुआ था कि मेरे पास भी क्रूशियल डेट के पहले का कोई ओबीसी सर्टिफिकेट नहीं था, बाद का था। तो उन्होंने क्या किया था वो भी बाद में आगे बताने वाला हूँ। तो थोड़ा सा पेशेंस के साथ ध्यान से सुनना और जो चीज़ मैं आपको पढ़ के बता रहा हूँ आप खुद भी एक बार उसको पढ़ लेना और अपनी समझ भी डेवलप करने की कोशिश करना कि क्या है। लेकिन मैं आपको बस ये बता रहा हूँ कि जो ग्रुप डी में हो रहा है ना वो थोड़ा सा एनटीपीसी लेवल फाइव में जो हुआ, जो कि मैं देख करके आया, उससे थोड़ा सा अलग हो रहा है। लेकिन ऐसा नहीं है कि चीज़ें अभी भी बिल्कुल साफ़ हो गई है, क्योंकि मैं आपको अभी आगे जो पढ़ के बताऊंगा उससे आपको समझ में आएगा कि कितना अलग-अलग चीज़ें वेरी कर रही है। तो चलो मैं आपको पढ़ के दिखाता हूँ पहले। तो मैंने स्क्रीनशॉट लेके रखा है और स्क्रीनशॉट मैं यहाँ पर लगा दूंगा स्क्रीन पर, तो आप वो देख पाओगे। तो सबसे पहला ये स्क्रीनशॉट है। पहले तो एक क्रूशियल डेट वाला है। तो जो क्रूशियल डेट थी उस टाइम की फॉर्म भरने की वो थी बारह चार दो हज़ार उन्नीस, यानी कि बारह चार दो हज़ार उन्नीस से पहले एक साल तक का अगर आपके पास कोई ओबीसी सर्टिफिकेट है तो जो डीवी के लिए अभी आपको कॉल लेटर है उसमें जो लिखा है उसके अनुसार कोई दिक्कत नहीं। तो एक बार मैं पहले डीवी का जो कॉल लेटर है ना उसको एक बार ओपन करता हूँ। <clears throat> एक भाई का कमेंट आया था, उस कमेंट को मैंने जब पढ़ा और वो भाई से बात हुई मेरी, तब ये डाउट मेरे क्लियर हुआ कि यार ये तो थोड़ा सा मसला हो गया है। तो ये भी मैं स्क्रीन पर आ, लगा दूंगा। तो इसमें लिखा है कि S C S T O B C candidate should produce valid caste certificate from competent authority. OBC certificate for OBC candidate should not be older should not be older than one year from the closing date of notification and in proper format. क्या लिखा है? Not be older than one year from the closing date of the notification. ये लिखा है आपका जो डीवी का नोट कॉल लेटर आया उसमें। लेकिन जब फॉर्म भरे थे उसमें क्या लिखा था वो मैं आपको बताता हूँ कि जब फॉर्म भरा गया था आपके द्वारा तब क्या लिखा गया था। फॉर्म तो मैंने भी भरा था लेकिन मैं एग्ज़ाम देने नहीं गया था।
तो <clears throat> चलो मेरा एडमिट कार्ड तो आया नहीं, तो ठीक है, बा-, बारह चार दो हज़ार उन्नीस वो भी डेट आपको बता दिया मैंने। अब मैं आपको ये पढ़ करके बताता हूँ, ठीक है। देखो एक बार, for availing reservation S C S T O B C N C L candidate should furnish caste certificate from the competent authority, authority as per the format given in F figure 1। तो इसको लेकर तो मैं आपको बता रहा हूँ कि लॉजिकली भी आप सोचें तो उतना परेशान होने की जरूरत नहीं कि आपको रेलवे फॉर्मेट में ही चाहिए। फॉर्मेट अगर सेंट्रल है तो भी कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए, क्योंकि रेलवे फॉर्मेट में नीचे जो एक लाइन लिखी है उसमें लिखा है कि, अ, इशूइंग अथॉरिटी, जो सर्टिफिकेट इशू करने वाली अथॉरिटी, वो चाहे तो जो अमेंडमेंट, अ, हुए हैं कास्ट को लेकर के वो मेंशन कर सकती है। तो सेंट्रल फॉर्मेट में बस वो मेंशन किया हुआ है और रेलवे फॉर्मेट जो आपको दिया उसमें मेंशन नहीं है, तो कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए। <clears throat> चलो तो मैं पढ़ के बताता हूँ आपको। अ, authority as per given format and N S S two for O B C at the time of document verification. Okay, document verification के समय आपको, अ, डॉक्यूमेंट प्रोड्यूस करना है। Further in case of OBC NCL candidate specifically भी इंडिकेट करना चाहिए कि वो, अ, क्रीमी लेयर से बिलोंग नहीं करते, ठीक है। उसके बाद देखो यहाँ पर लिखा है the candidate should ensure that they belong to the OBC non creamy layer category while applying for the post against this CEN. तो यहाँ से मैं आपको एक बात बताता हूँ कि भले एक साल की लिमिट है, लेकिन अगर आपके पास 2019 से पहले का कोई भी समय का ओबीसी सर्टिफिकेट है ना, तो दिक्कत नहीं होना चाहिए। ऐसा मैं क्यों बोल रहा हूँ, वो मेरे एसएससी के डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के आधार पर मैं बता रहा हूँ, तो वो भी पूरी कहानी आपको बता दूंगा। तो इसको पहले पूरा पढ़ लेता हूँ मैं एक बार अच्छे से, ठीक है, और आपको समझाता हूँ। The candidate should ensure that they belong to OBC non creamy layer category while applying for the post against the CEN. ये पोस्ट के लिए अप्लाई करते समय आपको ये मेक श्योर करना चाहिए कि आप creamy, non creamy layer OBC से बिलोंग करते हैं। Such candidate should produce a valid caste OBC certificate in the prescribed format during document verification. Further in addition to the community certificate a declaration जो कि नोटिफिकेशन में दिए उसको आपको साइन करना पड़ता है during document that he she does not belong creamy layer. The candidate should, अब ध्यान से सुनो आप इस बात को, आप ध्यान से सुनना। The candidate produce the certificate, sorry <clears throat> ये देखना अंडरलाइन भी मैं कर दे रहा हूँ इसको। The certificate produced shall not be older than 1 year at the time of document verification. इस लाइन का क्या मतलब है? यह वो लाइन है जहां से आपको थोड़ी सी, आ, खुश होने की वजह आपको मिल सकती है अगर पुराना सर्टिफिकेट नहीं है तो, कि the certificate produce shall not be older than 1 year at the document verification. अब फॉर्म भरे थे आपने 2019 में, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन 2023 में हो रहा है। तो इस लाइन के अनुसार 2022 तक का, यानी कि आज अभी फरवरी चल रहा है तो 2022 के फरवरी के बाद का आपके पास ओबीसी सर्टिफिकेट है, वही आपको यहाँ प्रोड्यूस करना है, ठीक है। और अगर आप नहीं कर पाते तो will be considered against general vacancies only, ये ठीक है। आप समझ गए कि अगर नहीं कर पाते तो जनरल से कंसिडर किया जाएगा। लेकिन अब यहाँ क्लियर नहीं हो पा रहा है कि जब नोटिस आया तब उसमें ये लाइन लिखी थी, और बीच में भी मुझे लगता है कि कई सारे अमेंडमेंट आपके लिए आ गए होंगे। तो आप क्या करें, परेशान बिल्कुल ना हो, परेशान होने वाली तो कोई खास बात है भी नहीं वैसे भी। आप बढ़िया डॉक्यूमेंट लेके जाओ, जितने डॉक्यूमेंट है सारे लेकर के जाओ, मुझे लगता है कुछ ना कुछ ऑप्शन हो जाएगा। अब मैं बताता हूँ एसएससी में ऐसा क्या हुआ था। एसएससी में क्या हुआ था, सेम केस था मेरे पास, क्रूशियल डेट का ओबीसी सर्टिफिकेट नहीं था, तो उन्होंने मुझसे रिटर्न में लिखवाया था, एक मतलब उनके पास फॉर्म रहता है, वो फॉर्म में मुझसे भरवा लिया था कि अगर मैं प्रोड्यूस नहीं कर पाता हूँ ओबीसी सर्टिफिकेट तो अथॉरिटीज़ यानी कि जो मुझे ज्वाइनिंग देने वाले वो चाहे तो मुझे जनरल में कंसिडर कर सकते हैं। लेकिन वहाँ एक बात है कि मुझे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में प्रोविजनली पास कर दिया गया था। क्यों? और उसमें एक रिमार्क लिखा था, प्रोविजनली पास करने के बाद एक रिमार्क लिखा था कि candidate was unable to produce the caste certificate before और बिफोर और ऑन द क्रूशियल डेट, ऐसा कुछ था, यानी कि टाइम जो था क्रूशियल डेट उसके पहले का सर्टिफिकेट नहीं था, ये बात उसमें लिखी हुई थी। तो मेरे पास तो कर दिया गया था और उससे कोई, उन्होंने कहा था कोई दिक्कत भी नहीं होने वाली, तो वैसा तो हुआ था। यानी अगर जिन लोगों के पास सर्टिफिकेट है भी नहीं और जनरल की कट ऑफ क्लियर करे तो वैसे ही टेंशन फ्री रहो। आ, जिन लोगों के पास जनरल की कट ऑफ क्लियर नहीं है वो लोग थोड़ा सा <clears throat> आ, अभी कंफर्म मत रहो कि क्या होने वाला है, पॉजिटिव सोचो, कुछ अच्छा ही होगा, ठीक है। तो ये थी बात ग्रुप डी वालों के लिए। तो ठीक है, थैंक यू वेरी मच।